जय हिंद दोस्तों, मैं अमित आप सभी का Rankpath में स्वागत करता हूं। तो मेरे दोस्त मेरे साथियों, आप सभी लोग जानते हो कि हमारे Rankpath पर डेली क्लासेस चल रही है। तो मेरे दोस्त मेरे साथियों, आज मैं लेकर के आ चुका हूं Boat and Stream का क्वेश्चन। तो साथियों आज हम लोग जो है Boat and Stream का क्वेश्चन को एकदम फोड़ डालेंगे, हर तरह से उसको मेरे दोस्तों उड़ा डालेंगे। तो दोस्त मेरे साथियों, आज देखिए हम लोग क्या करने जा रहे हैं। सबसे पहले आप लोग को मैं बता दूँ कि साथियों मेरी जो है Rankpath पर जो है ऑनलाइन कोचिंग के साथ साथ ऑफलाइन कोचिंग भी स्टार्ट हो गया। दोस्तों आप लोग ऑनलाइन तो बेहतर ढंग से पढ़ रहे हो, कोई दिक्कत की बातें नहीं है, लेकिन मेरे दोस्त मेरे साथियों बहुत बच्चों को कमेंट आ रहा था कि सर हम लोग को ऑफलाइन भी पढ़ा दीजिए। तो दो साथियों मैं जो है आप लोग के लिए मैं बता दूं कि ऑफलाइन भी कोचिंग स्टार्ट हो कीजिए। ऑफलाइन कोचिंग जो है मेरे दोस्तों भभुआ में यानी कैमूर सिटी में बिहार में दोस्तों स्टार्ट हो चुकी है। आप सभी दोस्त साथी जितने लोग आना चाहते हैं कैमूर में और Rankpath पर उनका स्वागत है। दोस्तों आप लोग को मैं बता दूं कि अभी फिलहाल जो है आज से क्लासेस स्टार्ट हुई है, यानी सेवन से स्टार्ट हुई है दोस्तों। फाइव डे डेमो क्लासेस चल रहा है, यानी कि एट से लेकर के आपको ट्वेंटी और थर्टीन यानी फोर्टीन तक आप सभी लोग को थर्टीन फोर्टीन तक आप लोग क्या मिलेगा, डेमो क्लासेस दी गई है। जिसमें मेरे दोस्तों बैच टाइमिंग जो रखी गई है वो फर्स्ट बैच जो है आप लोग का जो है एट ए एम पर रखा गया है और सेकेंड बैच मेरे दोस्तों इलेवन ए एम पर रखा गया है। कॉन्टैक्ट नंबर मेरा आप लोग देख सकते हो eight two one zero five four eight seven seven four है। तो दोस्तों आप इस नंबर पर कॉल करें, एस एम एस करें, व्हाट्सएप करें, जो भी करना चाहते हैं आप कर सकते हो और बेहतर ढंग से दोस्तों पढ़ाई कराई जा रही है। तो दोस्त मेरे साथियों, आप सभी लोग मेरे दोस्तों ऑफलाइन क्लासेस जरूर ज्वाइन करें। बहुत मिनिमम फीस पर मेरे दोस्तों ये रखा गया है। फीस की बात करते हैं दोस्तों, तो फीस जो है मेरे दोस्त एकदम मिनिमम फीस है। आप लोग कह नहीं सकते हो सर इतना कम फीस पर कोई पढ़ा सकता है। तो दोस्तों मैं आप लोग को बता दूं कि मेरी जो फीस है वो two hundred fifty one rupees है, है ना, two hundred fifty one rupees per month रखा गया है। तो आप सभी दोस्त साथी जो है two hundred fifty one rupees दे करके आप आराम से पढ़ सकते हो लाइव एकदम से मेरे दोस्तों ऑफलाइन क्लास में। तो ऑफलाइन क्लासेस में बाकी आप लोग यूट्यूब पर आप लोग की क्लासेस डेली चल रही है जो कि प्रॉपर तरीके से आप लोग को मिल रहा है। तो मेरे दोस्त मेरे सभी साथियों का स्वागत है Rankpath में दोस्तों। अब मेरे दोस्तों आज जो हम लोग जो है क्वेश्चन करने जा रहे हैं Boat and Stream का। साथियों आज जो हम लोग का Boat and Stream को फोड़ डालेंगे, एकदम गजब का तरीका देने जा रहा हूं, बिंदास तरीके से बने रहिएगा, एक से एक चीजें आप लोग को सिखाऊंगा साथियों एकदम बेहतर ढंग से। आज के बाद कभी जिंदगी में Boat and Stream आपको दिक्कत नहीं करेगा, ये मेरी चैलेंज है। तो मेरे दोस्त मेरे साथियों, आप सभी लोग को सबसे पहले मैं आप लोग को Boat and Stream से पहले आप लोग को क्वेश्चन से पहले मैं कुछ कंसेप्ट दे दूं जिससे आप किसी भी एग्जाम्स का जाइए, पेपर उठाइए और उड़ा डालिए दोस्तों, ऐसा मैं कंसेप्ट आप लोग को देने जा रहा हूं। तो मेरे दोस्त मेरे साथियों, आज हम लोग जो स्टार्ट करेंगे वो है हमारा Boat and Stream. क्या दोस्तों, Boat and Stream है ना, Boat and Stream जिसका हिंदी आप लोग जानते हो दोस्तों, नाव व धारा। क्या होता है? नाव व धारा। साथियों थोड़ा सा बने रहना दोस्तों। जैसे कि मैं कहता हूं कि नाव और धारा क्या होता है, पहले समझना ध्यान से। मैं एकदम गरीबों वाला तरीका से आपको सिखाऊंगा नाव और धारा। अगर मान लो मैंने कहा कि ये मेरी नदी है, यानी रिवर है दोस्तों, क्या है, रिवर है। और इसमें आप लोग से मैं यह सिखा दूं कि मान लीजिए इधर वाटर फ्लो कर रहा है, क्या इस डायरेक्शन में, किस डायरेक्शन में, देखो मैं एरो दे दिया, इस डायरेक्शन में दोस्तों क्या हो रहा है, वाटर फ्लो कर रहा है, यानी बह रहा है, ठीक है ना, ध्यान से सुनते रहना, वाटर बह रहा है। और यहाँ पर मेरे दोस्तों क्या है, नाव है मेरी, कहाँ पर है, यहाँ पर मैं क्या बना दिया, एक नाव बना दिया, ठीक है, एक नाव बना दिया। ये मेरे दोस्तों वाटर है, क्या है, वाटर यानी पानी है साथियों, ठीक है ना। और ये हमारी क्या है दोस्तों, नाव है, क्या है दोस्तों, नाव है। अगर मैं कह दूं कि मेरी नाव, मेरी नाव, ध्यान से सुन लो दोस्तों, अगर मैं कह दूं कि मेरी नाव, मेरी नाव अगर धारा के दिशा में जा रही है, तो धारा की दिशा में जाएगी तो मेरे दोस्तों अगर धारा की तो कुछ स्पीड होगी, बताइए धारा की स्पीड होगी कि नहीं होगी? बिल्कुल होगी। आप कहोगे सर बिल्कुल होगी, धारा की स्पीड होगी। जितना जैसे आप लोग रिवर देखे होगे, नदी, नदी में जिधर पानी अगर जाता है, अगर आप उधर ही तैरते हो, स्विमिंग करते हो, तो आप तेज गति से जाते हो। क्यों जाते हो दोस्तों? क्योंकि आपके गति के साथ साथ धारा का भी गति जुड़ जाता है। तो दोस्तों मैं अगर कहूं कि स्ट्रीम के लिए मैं एस लेता हूं, यानी जो पानी का स्पीड, जो स्पीड ऑफ वाटर है, स्पीड ऑफ वाटर, इसकी मैं जो ले लेता हूं दोस्तों स्पीड, वो मान लेता हूं कि एस किलोमीटर प्रति घंटा है, एस किलोमीटर प्रति घंटा है। और जो बोट के दोस्तों, यानी बोट ऑफ स्ट्रीम, मैं क्या कह दिया, बोट ऑफ स्ट्रीम, यानी कि क्या दोस्तों, जो हमारी गति की, जो नाव की गति है उसको मैंने क्या कर देता हूं, बी कर देता हूं। बताओ बताओ कर दिया कि नहीं कर दिया बी। तो अगर मैं यह आपसे क्वेश्चन पूछ रहा हूं दोस्तों कि अगर मेरे दोस्त मेरा साथी धारा के साथ साथ नाव चल रही है, इसका मतलब बताओ दोनों ही चालें जुड़ेंगी कि घटेंगी? तो आप कहोगे सर दोनों ही चालें जुड़ेंगी, क्योंकि नाव के साथ साथ हमारी स्पीड बढ़ जा रही है। तो हमारी स्पीड क्यों बढ़ी? क्योंकि दोस्तों मेरी स्पीड इस कारण से बढ़ गई क्योंकि उसमें धारा की गति भी जुड़ गई। तो इसका मतलब हो गया कि जो इसका अगर मैं पूरा गति कहता कि बताओ, अब बताओ इसको दो नाम से जाना, एक देखो इसका इंग्लिश में बोलते हैं डाउन स्ट्रीम, क्या बोलते हैं, डाउन, डाउन स्ट्रीम, यानी डाउन स्ट्रीम का मतलब होता है मेरे दोस्तों अनुकूल दिशा में, और हिंदी में होता है अनुकूल दिशा। क्या होता है दोस्तों, हिंदी में होता है अनुकूल दिशा, अनुकूल दिशा। अनुकूल दिशा का मतलब है दोस्तों धारा के साथ साथ हम चल रहे हैं, तो धारा के साथ साथ चलते हैं तो होता है बी प्लस एस। क्या होता है दोस्तों? बी प्लस एस, यानी कि दोनों की चालें क्या कर दिया मैंने, जोड़ दिया। अब जैसे मैंने कहा कि यहीं पर हमारी धारा इधर ही है, अब हमने नाव यहाँ पर बना दिया। क्या बना दिया दोस्तों? हमने नाव को अब यहाँ बना दिया, और नाव को जैसे मैं यहाँ पर बना दिया दोस्तों, अब मैं इसकी जो चाल है साथियों, इसकी जो चाल है मैं अपोजिट कर दिया, यानी कि धारा के अपोजिट कर दिया। क्या कर दिया? धारा के अपोजिट कर दिया। अगर आप लोग को जैसे मैं एक प्रैक्टिकली तरीके से सिखाऊं तो जैसे आप लोग देखे होंगे कि जब हम धारा के विपरीत दिशा में, अगर मान लो कि नदी हमारी इधर बह रही है, इस डायरेक्शन में हमारी नदी बह रही है, और मैं इधर से क्या करता हूं, अब अपने आप को स्विमिंग करता हूं, तैरता हूं, तो दोस्तों हमारी स्पीड कम हो जाती है, यानी कि हम कोशिश करते हैं लेकिन हम क्या होते हैं दोस्तों, पीछे की तरफ घसक जाते हैं, यानी हम उतना तेज गति से आगे की तरफ नहीं जा पाते हैं। इसका रीजन क्या होता है दोस्तों कि हमारी गति, अगर मान के चलो कि हमारी गति पाँच किलोमीटर प्रति घंटा है और मान लो कि धारा की गति दो किलोमीटर प्रति घंटा है, तो हम सिर्फ और ती, सिर्फ तीन किलोमीटर प्रति घंटा से ही आगे जा सकते हैं। दो किलोमीटर प्रति घंटा तो हमारी कम हो गई, किसके कारण? तो दोस्तों धारा जो है हमारे क्या कर दिया, हमारी स्पीड को कम कर दिया, क्योंकि जितना तेज से धारा जाता है उतना क्या करेगा, आपकी स्पीड को पहले मेंटेन करेगा, फिर आपकी स्पीड अगर अधिक है तो आप क्या कर सकते हो, उसको पार कर सकते हो, यानी आगे जा सकते हो। अगर आपकी स्पीड कम है तो आप क्या कर सकते हो दोस्तों, नहीं जा सकते हो, यानी पीछे घसक जाओ, क्योंकि आपकी स्पीड को मेंटेन कर लिया। कौन सा? धारा की स्पीड। आप लोग एक बात को प्रैक्टिकली देखा होगा कि कोई बच्चा क्या होता है, रिवर यानी नदी में क्या करता है, तैरता है और बह जाता है, और बहा बह, बह जाता है, नहीं दूसरे स्थान तक चला जाता है। इसका कारण मात्र और मात्र एक ही चीज़ है दोस्तों, इस बात को आज से याद रखिएगा कि उस व्यक्ति को बहने का मात्र एक ही रीजन है, क्योंकि उसने क्या किया, उसकी स्पीड कम थी। किसके वजह से? धारा की स्पीड से, यानी धारा की जो स्पीड थी इसकी स्पीड से ज़्यादा थी, इसलिए धारा क्या किया, बहुआ करके लेकर के उसको चला गया साथियों। तो याद रखना। तो अब यहाँ पर जब मैं इसको कहता हूँ, इसका देखिए, इसका जो हिंदी होता है दोस्तों, इसके हिंदी को कहते हैं अप स्ट्रीम। क्या होता है दोस्तों? अप स्ट्रीम, जिसको हिंदी बोलते हैं प्रतिकूल, इंग्लिश में बोलते हैं अप स्ट्रीम, इंग्लिश में होता है अप स्ट्रीम, ठीक है ना। और हिंदी में दोस्त दोस्तों होता है प्रतिकूल दिशा। प्रतिकूल का मतलब उसको विरोध करना, तो प्रतिकूल प्रतिकूल दिशा है ना, प्रतिकूल दिशा, याद रखना साथियों। तो इसका क्या होता है, तो यहां पर जो है दोस्तों B minus S हो जाएगा, क्योंकि B minus का क्या हो जाएगा, यानी B minus S हो जाएगा। अब यहां पर B greater than है, याद रखना B क्या है दोस्तों, ग्रेटर देन है किससे, S से, तभी तो हमारा B ज्यादा होगा, तभी तो जैसे मैंने कहा कि अब मान के चलो कि मेरी स्पीड एक किलोमीटर प्रति घंटा है और धारा की स्पीड दो किलोमीटर प्रति घंटा। अब बताओ हमारी स्पीड कम हुई कि नहीं? अब बताओ हम आगे बढ़ पाएंगे? आप कहिएगा नहीं सर, आप कभी जिंदगी में आगे नहीं बढ़ सकते, हम एक किलोमीटर प्रति घंटा से हमेशा पीछे ही होते चले जाएंगे। तो ये रीजन होता है। अब इस इतना तो आप लोग समझ गए होंगे, मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग इतना समझ गए होंगे। अब दोस्तों थोड़ी सी मेरी बातों को ध्यान सुनना। मैंने कहा कि मैं अभी एक लिखा हूं up down stream, down stream, मैं अभी बहुत गरीबों वाला तरीका देने जा रहा हूं, रुके रहा ना। मैंने कहा कि डाउन स्ट्रीम लिखा हूं जिसका मान होता है B plus में S, तो B plus S को मैंने क्या मान लिया, U मान लिया। क्या मान लिया दोस्तों, U, U मान लिया। और मैंने कहा कि एक होता है अप स्ट्रीम, अप स्ट्रीम, इसको मैंने कहा दिया B minus S, यानी कितना होता है V, मैंने मान लिया। क्या मान लिया, V। तो अगर मुझे सिर्फ इतना गरीबों वाला तरीका देना हो ना, ध्यान से सुनना, अगर मेरे दोस्तों मैं आपसे यह पूछूं कि मुझे ओनली और ओनली खाली B निकाल दो, B मतलब होता है बोट की चाल। मैंने कहा, जैसे मैंने कह दिया कि धारा और नाव, यानी कि धारा की दिशा में कोई व्यक्ति कोई नाव जाती है तो पाँच किलोमीटर प्रति घंटा की गति से जाती है, और धारा के विरोध में यानी धारा के प्रतिकूल जाती है तो दोस्तों तीन किलोमीटर प्रति घंटा से जाती है। तो बताइए हमें धारा की चाल क्या होगी, चाहे हमसे पूछ देगा बताइए हमें नाव की चाल क्या होगी। तो अगर खाली बोट निकालना होगा, ओनली बोट यानी स्पीड ऑफ बोट, मैंने क्या आपसे कह दिया दोस्तों, स्पीड स्पीड ऑफ बोट। अगर मैं आपसे ये पूछ दूं कि स्पीड ऑफ बोट बढ़ा देनी नाव की चाल, मैंने हिंदी में क्या कह सकता हूं, नाव की चाल, बताओ। तो नाव की चाल हमने जैसे ही कहा तो आप कुछ मत करो। देखो अब इसके लिए आप लोग क्या कर सकते हो, जो बच्चे मुझसे नहीं जानते नहीं पढ़े हो तो क्या करेंगे, दो इक्वेशन बनाएंगे, दोनों इक्वेशन को जोड़ेंगे और दोनों इक्वेशन को जोड़ेंगे या दोनों इक्वेशन को घटाएंगे। अब देखो जैसे मैंने कहा कि मेरी पहली इक्वेशन है और ये मेरी दूसरी इक्वेशन, बताइए, तो अगर ये दोनों इक्वेशन को जोड़िए तो बनेगा टू बी और you plus में भी बनेगा। तो हमने सिर्फ और सिर्फ एक गरीबों वाला तरीका दे दिया कि u plus में भी बटा टू कर लेना, एक कौन निकल जाएगा, तो आप याद रखना दोस्तों ये हमें डायरेक्ट b निकाल कर दे देगा। क्या निकाल के देगा, b निकाल के दे देगा, याद रखना b। साथियों मजा आया, याद रखना। अब जैसे दूसरी हमने कहा कि speed of speed of speed of stream, यानी मैंने कहा कि धारा की चाल, मैंने क्या कहा दोस्तों, धारा की, हमें क्या निकालेगा ये एस निकाल के देगा। तो दोस्तों कुछ नहीं करिएगा, इन दोनों को घटा दीजिए। जब इन दोनों को घटाइए दोस्तों तो ये दोनों क्या हो जाएगा, जुड़ जाएगा। तो यहाँ पहुंच जाएगा कितना, u minus we बटा में टू। क्या हो जाएगा, u minus we बटा में टू। हमने आप लोग कहो इसे u और v के जब कुछ और मान सकते हैं, आपकी मर्जी, मान लीजिए, कोई दिक्कत की बात नहीं है। यहां तक तो हमें पता चल गया। अब रुके रहना, अब मैं फिर से आऊंगा बैक साइड में। बैक साइड का मतलब यहां से। अब जैसे मैंने आपसे कहा, चाहे छोड़िए मैं एक नया, नया ही बना देता हूं पेज ताकि ज़्यादा बेस्ट रहेगा। अब जैसे मैं आपसे ये क्वेश्चन पूछता हूँ कि मान लो कि मैं यहाँ पर हूँ, एक मैंने नदी बना लिया। ध्यान से देखना दोस्तों, कितना अच्छा से आप लोग एकदम बेहतर ढंग से पढ़ा रहा हूं। मैंने कहा कि मान लीजिए कि मैंने एक नदी बना दिया, ये मैंने एक नदी बना दिया। अब जैसे ही मैंने एक नदी बनाया दोस्तों, और इस नदी में आपसे पूछा कि मान लीजिए मेरी नाव यहाँ पर है, मेरी नाव यहाँ पर है, ठीक, और यह नाव जो है इस डायरेक्शन से, कहाँ से दोस्तों, इस डायरेक्शन से उसने पहुंचा यहाँ पर। तो नाव अब कहाँ पर, अब किस डायरेक्शन में जा रही है, इस डायरेक्शन में, और पानी भी क्या है, इसी डायरेक्शन में जा रहा है, है ना, पानी भी हमारी इसी डायरेक्शन में जा रही है और नाव भी हमारा इसी डायरेक्शन में गया, ठीक है ना। और अब नाव कहाँ पहुंच गई, यहाँ पहुंच गई। कहाँ पहुंच गई दोस्तों, यहाँ पहुंच गई। और यहाँ पहुंचने के बाद फिर से नाव क्या कर दिया, रिटर्न चल दिया, रिटर्न चल दिया। तो मुझसे दोस्तों यह क्वेश्चन पूछ सकता है कि नाव की चाल दे दे और धारा की चाल दे दे और कहे कि यहां से यहां तक जाने में मान लो मुझे टी समय लगता है, और नाव की चाल को मैंने बी कर देता हूं और वाटर की चाल को लिए एस कर देता हूं, और यहां से यहां तक जाने में मुझे टी समय लगता है। तो हमसे क्वेश्चन पूछेगा कि बताइए यहां से यहां तक की दूरी क्या थी, यानी इस बोट से लेकर के इस यहां तक, यानी बोट वन से बोट यहां तक जाने का पूरा डिस्टेंस बताइए क्या होगा। याद रखना दोस्तों, इसमें दो कंसेप्ट तैयार होते हैं। पहला सुनिएगा ध्यान से, मैंने कहा कि यहां से यहां तक का जाने में बोट की डिस्टेंस क्या हुई, तो डिस्टेंस बराबर दोस्तों सीधे फॉर्मूला आप लोग को मैं दे रहा हूं कि टाइम टाइम हो जाएगा और बोट का स्क्वायर यानी बी स्क्वायर माइनस स्ट्रीम का स्क्वायर अपॉन में दोस्तों टू बी कर लीजिएगा। क्या कर लिया, टू बी। लेकिन कंडीशन है साथियों, यहां पर सिर्फ टाइम दे दिया गया, यानी टाइम इतना। अब ये नहीं कहा कि यहां से यहां तक जाने और वापस आने में कुछ घंटा अधिक, यानी मोर देन बात कर दे, यानी अधिक की बात कर दे, तो उसके लिए मैं दूसरा ट्रिक होता है, मैं अभी बनाऊंगा, चिंता मत करिए। पहले मैंने इसको सिखाया आपको।
कि जब आपको ऐसे देगा क्वेश्चन में तो आप कैसे बना दीजिएगा इसको, तो ध्यान से देख लीजिए। मैंने कहा कि सिर्फ आपको ऐसे देगा तो आप इस तरह से फॉर्मेट तैयार कर लीजिएगा, लेकिन मैंने कहा कि इस इस बोट से लेकर के यहाँ तक, यानी बोट नंबर यहाँ से यहाँ तक की दूरी जाने और वापस आने में टोटल जो समय लगता है तीन घंटा ज़्यादा समय लगता है। ऐसे क्वेश्चन कह दे कि तीन घंटा ज़्यादा समय लगता है, तो उसके लिए तब वहाँ पर आपसे पूछ दे कि डिस्टेंस क्या होगा, तो डी बराबर आप डायरेक्ट निकाल दिए दोस्तों टाइम इनटू में B square minus S square बटा में कितना टू एस। अब दोनों में डिफरेंट पहले देख लीजिए दोस्तों, यहाँ पर टू बी है और यहाँ पर टू एस है, बाकी कोई डिफरेंट नहीं है, इस बातों को याद रख लेना। तो इसमें भी आप लोगों को फर्क नजर आ गया होगा कि कोई भी डिस्टेंस कोई भी दिक्कतें नहीं है, क्योंकि डिस्टेंस वही है, सिर्फ हमें जब टाइम ज़्यादा का देगा तो टाइम किसकी वजह से ज़्यादा लगा होगा मुझे वहाँ पर, तो मेरे दोस्तों धारा की वजह से लगा होगा, तो इसीलिए मेरे दोस्तों यहाँ पर टू बी और यहाँ पर टू एस हो जाता है। अब बताइए यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं हुई होगी आप लोग को। अब इसके बाद आप लोग के मैं यह सिखा दूं साथियों कि इसके बाद मैं आप लोग को बता दूं कि Boat and stream से भी कोई भी क्वेश्चन पूछता है तो जितना मैंने बता दिया इसके अलावा गजब का क्वेश्चन। देखिए मैं क्वेश्चन लेकर के आता हूं, आइए यहाँ पर पहला क्वेश्चन ये है हमारा। देखिए पहला क्वेश्चन हमें क्या दिया गया है, पहला क्वेश्चन हमसे पूछ रहा है कि एक एक नाविक अड़तालीस मिनट में बारह किलोमीटर अनुप्रवाह जाता है, यानी अनुप्रवाह का मतलब होता है मेरे दोस्तों डाउन स्ट्रीम। क्या होता है? Down stream. तथा एक घंटा बीस मिनट वापस लौटता है, वापस लौटने का मतलब होता है रिटर्न होना यानी अप स्ट्रीम। तो नाव की शांत जल में क्या होता है, नाव की चाल शांत है, शांत जल कह दे दोस्तों तो इसका मतलब होता है कि धारा की कोई चाल नहीं है। जब धारा की चाल नहीं है तो किसकी चाल है? सिर्फ और सिर्फ नाव की चाल। तो हमसे क्या पूछना चाह रहा है, हमें सिर्फ और सिर्फ बोट की चाल पूछ रहा है, यानी बोट की चाल पूछ रहा है। तो दोस्तों ये बताओ ना हमें क्या क्या दिया, यानी धारा की दिशा में दिया गया है, यानी बी प्लस एस दिया गया, और वो भी कितना दिया है दोस्तों, तो बारह किलोमीटर जाता है अड़तालीस मिनट्स में। हो गया कि नहीं? स्पीड यही ना होता है डिस्टेंस अपन, क्योंकि देखो एक बात और लिख देता हूं कि स्पीड इक्वल टू जो फॉर्मूला होता है आप लोग जान लीजिए, डिस्टेंस डिस्टेंस अपॉन में दोस्तों क्या होता है, टाइम होता है। ये भी फॉर्मूला याद रखिएगा, टाइम स्पीड में बहुत जबरदस्त है, आप लोगों को बता दूंगा, टेंशन नहीं लेना है ना। ये हो गया। अब इसको आप लोग देखो ये मिनट मिनट में है, किसमें, मिनट में, और हमको क्या चाहिए आवर में, क्योंकि ऑप्शन हमारा क्या है आवर में। तो इसको ऐसे कर लेते हैं, बताओ बारह चौ अड़तालीस और पंद्रह चौके साठ यानी पंद्रह, तो पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटा आ गया, यानी B plus S कितना आ गया, पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटा आ गया। अब बताओ दोस्तों कि B minus S क्या दिया गया है, कौन सी B minus S बराबर हो जाए कितना, तो उतना ही दूरी चल रही है यानी बारह किलोमीटर चल रहा है। और अब इसको बताओ तो साठ और बीस कितना होता है, अस्सी, तो अस्सी इंटू कितना हो जाए साठ, कितना हो जाए दोस्तों साठ। बोलिए अब इसको कटा दीजिए तो कहोगे सर जी इसको एक जीरो से एक जीरो खत्म, एक जीरो से एक जीरो खत्म, और इसको जब काटिएगा दोस्तों तो चार से कटा दीजिए। बताइए देखिए अब देखिए इसको मैं कटा दूं, चार से चार दुना के आठ और चार तीन कितना बारह, दो से कटा दो तीन छः, तीन कितना तीन के नौ, तो नौ किलोमीटर प्रति घंटा आपका गया। अब देखो आप या तो इक्वेशन बनाएंगे या फिर मैंने जो अभी गरीबों वाला तरीका दिया वो बनाइएगा। तो कहिए सिर्फ बी बराबर आपने जो फॉर्मूला दिया है वो दिया कितना, यानी u plus में v बटा में टू, बताओ ये दिया हो, बताओ कितना है पंद्रह, आप प्लस कितना नाइन बाई कितना है टू। अब इसको जोड़े तो हो जाए तुम्हारा चौबीस, चौबीस बटा टू यानी कितना बारह किलोमीटर, तो बारह किलोमीटर प्रति घंटा is a correct answer. बताइए हुआ कि नहीं हुआ, तो करेक्ट आंसर कितना हो जाएगा बारह किलोमीटर प्रति घंटा आपके करेक्ट आंसर हो जाएगा। बताइए इधर रखना, तो बारह किलोमीटर प्रति घंटा आपके करेक्ट आंसर हो। इसी तरह से नेक्स्ट क्वेश्चन को पढ़ के देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा देखिए कितना छोटा सा दिया गया, एकदम प्यारा सा क्वेश्चन है, सुंदर सा है। करे यदि दो घंटे में एक व्यक्ति सात किलोमीटर तथा धारा के विपरीत दिशा नाव चलाता है तथवा पंद्रह किलोमीटर धारा की दिशा में चलाता है तो धारा की चाल। अब देखो यहाँ पर स्टीम, सिर्फ और सिर्फ स्टीम की बातें करिए और वो भी दो घंटा में। बताओ दो घंटा में एक व्यक्ति सात किलोमीटर धारा के विपरीत दिशा में नाव चलाता है, यानी विपरीत दिशा का मतलब क्या होगा दोस्तों, आप बोले सर बी माइनस का एस कितना चलाता है, तो सात बटा में दो चलाता है। छोड़ दो इसको, आप लोग कटाना चाहो तो कटा सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं, कटा दो। कटाइए तो कितना दो तीन छः और दो पाँच दस, यानी कितना थ्री पॉइंट फाइव किलोमीटर प्रति घंटा हो गया। अब कराए दोस्तों अथवा धारा की दिशा में, धारा का दिशा का मतलब होता है बी प्लस में एस, और वो कितना आता है पंद्रह किलोमीटर जाता है, वो भी दो ही घंटा में, तो ये कितना सेवन पॉइंट फाइव किलोमीटर प्रति घंटा। बताइए हो गया क्लियर खत्म। तो कह रहे धारा की दिशा, बताइए धारा की दिशा का मतलब मैंने बताया u minus V by two, मतलब इसी को हम क्या आपको सिखा रहे थे कि इसको बोलते हैं u और इसको बोलते हैं क्या v। बताओ तो s बराबर जो होता है u u minus v, u minus v U minus we बटा टू, बताइए u कितना है सेवन पॉइंट फाइव माइनस हो जाए कितना थ्री पॉइंट फाइव बाई में कितना है टू। अब इसको हो तो कितना है चार, तो चार बटा दो का मतलब कितना दो किलोमीटर प्रति घंटा is a correct answer. तो इसका मतलब आपका जो आंसर हो गया साथियों वो कौन सा हो गया, बी हो गया। बताइए यानी दो किलोमीटर प्रति घंटा आपके करेक्ट आंसर। और भी क्वेश्चन आप लोगों को मैं सिखाता हूं, देखिए ध्यान से। क्वेश्चन में देखिए थ्री नंबर कितना अच्छा सा है और प्यारा सा क्वेश्चन कर रहा है, देखिए ध्यान से। कह रहा है एक व्यक्ति धारा की दिशा में दो घंटे में सोलह किलोमीटर की दूरी तय करता है। धारा की दिशा में देख लो, यदि वह समान दूरी यदि वह समान समान समय में धारा के विपरीत दिशा में आधी दूरी तय करता है तो धारा की गति ज्ञात कीजिए। फिर से मुझसे कह रहा है क्या, धारा की गति ज्ञात करिए। देखिए ध्यान से दोस्तों, कह रहा है धारा के दिशा में यानी कितना बी प्लस में एस कितना हो जाएगा, यानी सोलह किलोमीटर जाता है वो भी दो घंटा में, तो कितना हो गया आठ किलोमीटर प्रति घंटा हो गया। और कह रहा है वह समान समय, समान समय मतलब कितना बी माइनस एस बराबर कितना दो ही घंटा। और कह रहा है कि जो दूरी है वो आधी हो जाती है, आधी का मतलब कितना आठ, कटा दो दोस्तों तो कितना हो गया चार, तो चार किलोमीटर प्रति घंटा। तो कह रहा है कि धारा की गति कितना हो गया, यानी कि एस बता दो तो होता है कितना u minus v by two. बताओ यू कितना है आठ, v कितना है मेरे दोस्तों फोर बाई कितना टू, तो टू बाई में टू यानी कितना हो जाएगा टू किलोमीटर प्रति घंटा। तो टू किलोमीटर प्रति घंटा का मतलब ऑप्शन नंबर कौन सा बी। कितना मजेदार क्वेश्चन है, कोई प्रॉब्लम हो रही है क्या? एक बार सारे बच्चे बताते चलेंगे चलिए, है ना। अब देखिए इस क्वेश्चन को, क्वेश्चन नंबर फोर देखिए ध्यान से, कह रहा है क्वेश्चन नंबर फोर कि एक आदमी शांत जल में एक आदमी शांत जल में पाँच किलोमीटर प्रति घंटा की गति से दूरी तय करता है। शांत जल में, शांत जल का मतलब नाव समझ लो, आदमी समझो या नाव समझो, बतिया तो बराबर है। अच्छा, यदि धारा की चाल एक किलोमीटर प्रति घंटा यानी स्ट्रीम कितना है एक किलोमीटर प्रति घंटा, तथा वह एक स्थान से जाने और वापस आने में एक घंटा समय लगाता है। कितना घंटा समय लगाता है? एक घंटा समय लगाता है। तो मुझसे कह रहा है कि तो स्थान से कितना दूरी है, यानी वह स्थान से कितना दूरी। भाई ये बता दो मुझे कि डिस्टेंस पूछ दिया, और डिस्टेंस पूछ दिया दोस्तों तो हमने अभी डिस्टेंस के लिए फॉर्मूला बताया था कि नहीं बताया था? अब नाव कहो चाहे आदमी कहो, बात तो सेम ही है ना। तो कहो सिर्फ डिस्टेंस बराबर आपने अभी फॉर्मूला बताया। अच्छा ये बताओ, टाइम जो एक घंटा समय लेता है, यहाँ पर कहीं ज़्यादा का मोर देन का कहीं गैपिंग की बात की है कि एक घंटा ज़्यादा समय लगता है, डेढ़ घंटा ज़्यादा समय लगता है, ऐसा कोई बात कही है? नहीं कही है दोस्तों। तो जब नहीं कही तो सीधे लिखिए कितना टाइम इंटू में B square minus S square बटा में कितना टू बी। बी वाला फॉर्मूला लगाएंगे क्योंकि यहाँ पर एस की बातें नहीं हुई, ज़्यादा की बातें नहीं हुई दोस्तों। चलिए देखते हैं। तो अब जैसे इस क्वेश्चन के अनुसार क्या करिएगा, डिस्टेंस तो निकालना है, टाइम कितना लग रहा है एक घंटा, तो वन आवर लग दिया।
भाई Boat की कितना है पच्चीस, पाँच के स्क्वायर कर लो माइनस स्ट्रीम कितना वन का स्क्वायर कर लो बटा में कितना टू इंटू में फाइव। बताइए आपको उसे पच्चीस माइनस एक कितना चौबीस, चौबीस में एक से गुणा करें कितना चौबीस, चौबीस बटा दस यानी कितना two point four kilometre, sorry kilometre ना क्योंकि डिस्टेंस है ना, तो टू पॉइंट फोर किलोमीटर। बताओ हो गया नहीं हो गया? तो टू पॉइंट फोर किलोमीटर का ऑप्शन नंबर देख लीजिए कौन सा है, सी नंबर। बोलिए ऑप्शन नंबर कौन सा हो गया, सी। क्या मजा आ रहा है, एक बार सभी लोग कमेंट करते चलेंगे। एक क्वेश्चन फाइव नंबर देखते हैं। फाइव नंबर क्वेश्चन क्या है देखिए ध्यान से। मैंने कहा एक नाव की शांत जल में गति बीस किलोमीटर प्रति घंटा, वाह क्या बात है, शांत जल में गति बीस किलोमीटर। यदि नाव की नाव धारा के विपरीत दिशा में बीस किलोमीटर प्रति घंटा की दूरी चार घंटे में तय करती है तो कह रहे धारा की गति क्या है। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है दोस्तों, इंपॉर्टेंट है, मस्त क्वेश्चन है। देखिए मुझसे कह रहा है कि नाव की चाल दे दी गई, कितना दी गई है, तो Boat की चाल हमें दे दी गई है कितना, बीस किलोमीटर प्रति घंटा, ठीक है ना। अच्छा नाव की नाव धारा के विपरीत दिशा में, विपरीत दिशा का मतलब होता है बी माइनस का एस, बीस किलोमीटर जाती है, कितना बीस किलोमीटर जाती है, कितने घंटे में, चार घंटे में। तो हमसे कह रहा है कि धारा की चाल बताइए, तो सर सिंपल तरीका ना हो गया हमारे लिए, बी हमें दिया गया है बीस माइनस एस बराबर इसको कटा दो तो कितना हो गया पाँच, तो एस बराबर कितना हो गया बीस माइनस पाँच यानी कितना पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटा। बोलो तो पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटा का मतलब ऑप्शन नंबर कौन सा, सी, बी नंबर। ऑप्शन कौन सा, बी नंबर। अब इस क्वेश्चन को देखते हैं, इस क्वेश्चन को देख लेते हैं थोड़ा सा। अब बताइए एक नाव तीन घंटे में बारह किलोमीटर प्रति बारह किलोमीटर धारा के अनुकूल जाकर वापस आरंभिक बिंदु पर आ जाती है। यदि धारा की चाल तीन किलोमीटर प्रति घंटा है तो शांत जल में नाव की चाल, क्या आप नहीं बता सकते हो? हमें डिस्टेंस इस बार दे दिया गया है, टाइम दे दी गई है, Boat दे दी गई है, कितना नाव की चाल, सॉरी शांत जल में धारा दी दी गई है, बहुत बढ़िया। यानी देखो हमें डिस्टेंस दे दी गई है, टाइम दे दी गई है, इस धारा की चाल दी दी गई, तो हमें नाव की चाल, क्या फार्मूला नहीं याद है? बताओ रे साथियों, क्या ये फार्मूला आपको नहीं याद है? ये वाला बताओ, क्या ये फार्मूला नहीं याद है? हमें बता देना क्या ये फार्मूला है। अब देखो इस वाले क्वेश्चन में सर जी इस क्या लगेगा हमें, इस वाले क्वेश्चन में क्या लगे, क्या लगता है कि इसमें वो जो एस वाला लगेगा? तो दोस्तों आप खुद देख लो कि टाइम में कहीं ज़्यादा का नाम रखा है, कहीं देखो कहीं टाइम में हमें दो थ्री आवर में कहीं मोर देन रखा है, नहीं लिखा है। क्या हमें तीन घंटे में कोई ज़्यादा का समय दिया है? नहीं। तो जब ज़्यादा के समय नहीं दिया है तो हम क्यों लगाएंगे एस वाला? जहाँ पर ज़्यादा कह दे, मोर देन कह दे, वहाँ पर एस के नियम लगा। तो इस क्वेश्चन को आप सभी लोग कमेंट बॉक्स में बताएंगे। कमेंट बॉक्स में सभी बच्चे क्या करेंगे, आंसर देंगे। देखते हैं कितने दोस्त साथी इस क्वेश्चन का कमेंट बॉक्स में आंसर देते हैं। अगर क्लासेस अच्छी लगी तो सभी दोस्त साथी लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए चैनल को। इस इस तरह से आपको बेस्ट से बेस्ट हमेशा कंसेप्ट एक छोटे छोटे रूप में मिलते रहेंगे। इसके अलावा सभी दोस्त साथी क्या करें, Rankpath जो ऑफलाइन कोचिंग सेंटर स्टार्ट हो गया है, सभी बच्चे भभुआ में, देखिए ध्यान से, इस भभुआ में सभी बच्चों का स्वागत है, वो आराम से आ जाएं। फाइव डे डेमो क्लासेस है, आराम से देख लें। बेस्ट टाइम आपकी जो है वो है कितना मेरे दोस्तों, एट our यानी सॉरी एट ए एम पर आपकी स्टार्टेड है और एक जो है मेरे दोस्तों इलेवन ए एम पर स्टार्ट है। आप लोग बहुत पढ़े हो, एक बार Rankpath पर पढ़ के देखो यार दोस्तों, जिंदगी ना बदल दी तो मेरा नाम नहीं। मेरे दोस्तों मैं खुद इस बैच में पढ़ा रहा हूँ, अमित सर मैं खुद मैथ एक्सपर्ट पढ़ा रहा हूँ, तो आप सभी को मैं खुद पढ़ा रहा हूँ। तो मेरे दोस्त मेरे साथियों, आपने जहाँ भी पढ़े हो, एक बार जो भी टॉपिक पढ़े हो वो मेरे जाइए मेरे वीडियो में देख लीजिए, आपको उसे बेहतर नहीं लगा तब कमेंट करके बोल देना। उसके अलावा मेरे दोस्त मेरे साथियों, आप सभी लोग एक बार ऑफलाइन कोचिंग ज्वाइन करके मेरा देखिए, फीस मात्र और मात्र टू हंड्रेड फिफ्टी वन रुपीज़ रखा गया है। तो दो सौ इक्यावन रुपया कोई बड़ी चीज़ नहीं है, तो आप लोग खुद जानते हो इस युग में क्या दो सौ इक्यावन रुपया का वैल्यू होता है। तो सभी दोस्त साथी ज्वाइन करें Rankpath coaching centre Bhabua offline classes, और ऑनलाइन में आप सभी लोग बने रहें। इस वीडियो को सभी लोग के पास में शेयर, लाइक और सब्सक्राइब चैनल को जरूर करिएगा। जय हिंद।